मेरे प्यारे बच्चों, कल मैंने आपको पाठ चौदह मुफ्त ही मुफ्त पढ़ाया था बच्चों। उसका जो शेष भाग है आज मैं आपको पढ़ाऊंगी। कल हमने यहाँ तक पढ़ा था ना बच्चों, गूंज रही तक तक पढ़ा था ना। आज हम आगे पढ़ते हैं। आपको पता चल ही गया होगा, इतना वीडियो आपने जो सुना है उससे आपको पता लग ही गया होगा, जो वीडियो मैंने पहले आपको इसका बना के दिया था कि जो भीखू भाई थे कितने कंजूस थे। अब वो कहाँ चले गए? मंडी चले गए। उस नारियल वाला जो दो रुपये में नारियल बेच रहा था, उसने कहा कि आपको हो सकता है मंडी में एक रुपये का मिल जाए, तो अब वो मंडी चला गया। बटाटा आलू, बटाटा आलू। अब मंडी में क्या आवाज़ें आ रही थी? बटाटा बोलते हैं बच्चों आलू को, कांदा बोलते हैं प्याज को। तो सारी मंडी में शोर हो रहा था, बटाटा आलू, बटाटा आलू, कांदा प्याज, कांदा प्याज, गाजर गाजर, गोभी, बंद गोभी, बंद गोभी, ऐसे पूरी मंडी में आवाज़ें आ रही थी। माथे का पसीना पोंछकर भीखू भाई ने इधर उधर ताका, ताका मतलब देखा। नारियल को देखकर पूछा, अरे भाई एक नारियल कितने में दोगे? सिर्फ एक रुपया काका। देखो वो एक रुपया मांग रहा था ना उस दो रुपये वाले से कि मुझे एक रुपये में दे दो नारियल। अब सब्जी मंडी में आया तो नारियल वाले ने कहा, काका सिर्फ एक रुपये में। नारियल वाले ने जवाब दिया, जो चाहे ले लो, आओ जल्दी। कह रहे हैं नारियल वाला कहता है एक रुपये में नारियल है, आप जो मर्जी ले लो। शू छे भाई, भीखू भाई ने कहा, यह क्या, मैं इतनी दूर से आया हूँ और तुम पूरा एक रुपया मांग रहे हो। नारियल वाले को कहते हैं भीखू भाई, अरे बाप रे, मैं तो इतनी दूर से नारियल लेने आया हूँ और तुम फिर भी इसका एक रुपया मांग रहे हो। पचास पैसे काफ़ी हैं, मैं इस नारियल को लेता हूँ और तुम यह पकड़ लो पचास पैसे। अब देखो, जब वो दो रुपये का दे रहा था, भीखू भाई उनसे एक रुपये का मांग रहे थे। अब ये एक रुपये का दे रहे हैं तो भीखू भाई उनको कह रहे हैं कि कितने कितने में दे दो बच्चों, पचास पैसे में। नारियल वाले ने झट भीखू भाई के हाथ से नारियल को छीन लिया और बोला, माफ़ करो काका, एक रुपया या फिर कुछ नहीं। वो कहते हैं माफ़ करना काका, मुझ मैं एक रुपये में ही नारियल दूंगा। लेकिन भीखू भाई का निराश चेहरा देखकर बोला, बंदरगाह पर चले जाओ, हो सकता है वहां तुम्हें पचास पैसे में मिल जाए। बंदरगाह होते हैं बेटा जहां पर जहाज खड़े होते हैं ना, पानी के जहाज, उसे कहते हैं बंदरगाह। तो उन्होंने उसको कहा, भीखू भाई को नारियल वाले ने उनका मायूस चेहरा देखकर कि जाओ तुम जहाँ पर क्या होता है, जहाँ पर बड़े बड़े जहाज पानी के खड़े होते हैं, जो समुद्र का किनारा होता है ना, वहां पर चले जाओ, क्या पता तुम्हें पचास पैसे में मिल जाए।
भीखू भाई अपनी छड़ी टेक टेक लगाकर सोचने लगे, आखिर पचास पैसे तो पूरे पचास पैसे हैं, वैसे भी मेरी टांगों में अभी भी दम है। कह रहे भीखू भाई, चलो भाई पचास पैसे देखता हूँ कहाँ पचास पैसे में मिलेंगे, अभी मेरी टांगों में दम है, मेरी टांग थकी नहीं है, चलता हूँ जरा मैं। पैरों को घसीटते हुए भीखू भाई चलने लगे। हर दो कदम पर रुक रुक कर जेब में से बड़ा सफ़ेद रुमाल निकालकर वे अपना पसीना पोंछ रहे थे। वो थक रहे थे, गर्मी के कारण उनको पसीना आ रहा था। वो अपने बार बार अपने जेब से अपना हैंकी यानी रुमाल निकाल रहे थे और अपना पसीना पोंछ रहे थे। सागर के किनारे एक नाव वाला बैठा था। उसके सामने दो चार नारियल पड़े थे। अरे भाई, एक नारियल कितने में दोगे? अब सागर का किनारा था, मैंने बताया था आपको कि बंदरगाह होता है सागर का किनारा, जहाँ पर बड़े बड़े जहाज़ खड़े रहते हैं। तो बच्चों, अब अब क्या था? जो बंदरगाह में बंदरगाह में एक नाव वाला बैठा था और वहाँ पर कितने पर नारियल पड़े थे? दो चार नारियल पड़े थे। अरे भाई, एक नारियल कितने में दोगे? भीखू भाई ने पूछा। भीखू भाई कहते हैं, एक नारियल कितने में दोगे? और कहा, ये तो काफ़ी अच्छे दिखते हैं। काका, यह कोई पूछने वाली बात है? केवल पचास पैसे नाव वाले ने कहा, काका, मैं ये नारियल सिर्फ़ आपको पचास पैसे में दूँगा। पचास पैसे? भीखू भाई मानो हैरानी से हक्के बक्के हो गए। इतनी दूर से पैदल आया हूँ, इतना थक गया हूँ और तुम कहते हो कि पचास पैसे? अब वो नारियल वाले को कहते हैं, बाप रे, मैं तो इतनी दूर से आया हूँ चल के और अभी भी तुम इस नारियल की कीमत पचास पैसे मांग रहे हो। मेरी मेहनत बेकार हो गई ना भाई ना भाई, ना पचास पैसे बहुत हैं, तुम, मैं तुम्हें पच्चीस पैसे दूँगा, यह लो रख लो। कह रहे पचास पैसे बहुत हैं। बच्चों पहले चलते थे पचास पैसे, पच्चीस पैसे, एक पच्चीस पैसा, फिर एक पच्चीस पैसा मिलाकर बनता था पचास पैसा, ठीक है। और फिर पचास के साथ पच्चीस पैसा और मिला, मिला के बनता था सेवेंटी फाइव पैसा। और जब उस पिचहत्तर पैसे के साथ फिर से पच्चीस पैसा मिल जाता था तो वो बन जाता था पूरा एक रुपया, यानी twenty five plus twenty five plus twenty five plus twenty five is equal to hundred. तो आपको पता है कि हंड्रेड जो पैसा होता है उसका वन रुपी होता है, सौ पैसे का एक रुपया होता है ना। नाव वाले ने कहा, नीचे रख दो मेरे साथ, कोई सौदा वौदा नहीं चलेगा। नारियल वाला कहता है, नहीं नहीं, तुम मेरे नारियल नीचे रख दो, कोई सौदा नहीं चलेगा। थोड़ी बात थोड़ी देर बाद उसने भीखू भाई की ओर ध्यान से देखा और जरा ठंडे दिमाग से बोला, सस्ते में चाहिए। अब फिर से वो भीखू भाई को देखता है और कहता है कि आपको सस्ते में नारियल चाहिए, नारियल के बगीचे में चले जाओ। आप ऐसा करो, अगर आपको सस्ते में नारियल चाहिए तो आप सीधे नारियल के बगीचे में चले जाओ, वहाँ ढेर सारे मिल जाएँगे मनपसंद दाम में। मनपसंद मतलब आपको जो दाम सूट करेगा आपको उतने नारियल उतने पैसे में मिल जाएँगे।
भीखू भाई फिर अपने आप को, भीखू भाई ने फिर अपने आप को समझाया, इतनी दूर आया हूँ, अब बगीचे तक जाने में क्या हर्ज है? सच बात तो यह है कि वे काफ़ी थक चुके थे। अब भीखू भाई इतना दूर चले और थक गए थे। देखो बच्चों, कितने कंजूस थे वो, है ना? मगर 25 पैसे बचाने के ख्याल में उनमें फुर्ती आ गई। उन्होंने कहा, अरे बाप रे, पूरे 25 पैसे बचेंगे। अब इतना 25 पैसे बचाने के चक्कर में उनमें क्या आ गई? फुर्ती आ गई। भीखू भाई ने सोचा, दो गुना ज़्यादा चलना पड़ेगा, पर चार आने चार आने बच भी तो जाएँगे। बच्चों, चार आने होता है पच्चीस पैसा, ट्वेंटी फाइव पैसा अब नहीं चलता, पैसे पहले चलते थे। और फिर कोई भी चीज़ मुफ्त में कहाँ मिलती है? भीखू भाई नारियल के बगीचे में पहुँच गए। वहाँ के माली को देखकर उसने पूछा, यह नारियल कितने में बेचोगे? आज के लिए इतना ही बच्चों। पुनः इस पाठ का शेष भाग लेकर मैं आपके समक्ष मेरी अगले वीडियो में प्रस्तुत होती हूँ। तब तक के लिए धन्यवाद। अपना ध्यान रखिएगा।